हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग? गाइस आज का जो वीडियो होने वाला है ना वो सभी क्रिकेटर्स के लिए होने वाला है। और गाइस आज की जो वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो मेरे एक फॉलोअर ने मुझसे पूछा था कि भैया कैसे हम जब भी किसी भी सिचुएशन में बैटिंग करने जाते हैं तो हम अपनी टीम को मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन में कैसे अपनी टीम को संभालें, ना केवल संभालें और कैसे उस सिचुएशन से अपनी टीम को निकाले। तो गाइज़ आज मैं इसी टॉपिक पे वीडियो लेके आया हूँ। गाइज़ मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर आप लोगों से करने वाला हूँ कि क्या क्या चीज़ें आप अपना के अपनी टीम को मुश्किल से मुश्किल समय समय में अपनी टीम को निकाल सकते हैं और साथ ही साथ आप एक अच्छी इनिंग ना केवल ना खेल के बल्कि अपनी टीम को भी मैच जिता सकते हो। तो चलिएगा इस फटाफट से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको एक चीज़ चेक करनी है कि सबसे पहले आपको अपने आप को देखना है कि आप किस चीज़ में बेस्ट हैं, कि आपका जो गेम है वो तेज़ खेलने के लिए है या आप धीमा खेलते हैं, मीन सिंगल डबल आप लोग खेलते हैं, या आप अपना गेम को कैसे सिचुएशन कर लेते हैं कि जैसा सिचुएशन होता है उस तरीके से आप अपने आप को उसमें ढाल लेते हैं। तो गाइज़ इन तीनों में से सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि गाइज़ आपको अपना नेचुरल गेम खेलना है और साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि उस टाइम पे टीम आपसे क्या चाहती है, कि मीन सिचुएशन आपसे क्या मांग रही है। मैं आपको बता देता हूं कि गाइस सपोज आप एक ओपनर हैं और आप बहुत तेज़ खेलते हैं, आप एक टी ट्वेंटी बैट्समैन हैं, बहुत तेज़ खेलना आप लोग पसंद करते हैं। तो गाइस आपको करना क्या चीज़ है कि आपको वहाँ पे क्या चीज़ खेलना है कि आप वहाँ पे डबल स्ट्राइक रेट से ना खेल के आपको करना क्या चीज़ है गाइस कि आपको बॉल की थोड़ा सा आपको विकेट पे टाइम देना है। जैसे कि मैं अभी आपको रिसेंटली एग्जाम्पल देता हूँ कि हमारा बांग्लादेश और इंडिया का टेस्ट मैच चल रहा है। अगर आपने बैट्समैन को देखा होगा तो वो क्या चीज़ हो रही थी कि बहुत ज़्यादा डिफेंसिव हो जा रहे थे, जिसकी वजह से वो गंदी बॉल पे भी आउट हो जा रहे थे। तो गाइज आपको करना क्या चीज़ है कि आपको ज़्यादा डिफेंसिव मोड में नहीं आना है। आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि आपको अपने पार्टनर से लगातार बात करते रहनी है, उसको भी डिफेंसिव नहीं होने देना है। ऐसा नहीं है कि आप तो अपना नेचुरल गेम खेल रहे हैं, आप सिचुएशन के हिसाब से खेल रहे हैं, लेकिन अगर गाइज एक एंड से विकेट गिरते जाएंगे ना तो आप पे भी वहां फर्क पड़ेगा। तो गाइज आपको अपने पार्टनर को भी सबसे पहले ये चीज़ समझाना है कि भाई आपको खेलते रहना है और आपको सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रोटेशन पे ध्यान देनी है। जब तक आप स्ट्राइक रोटेशन पे ध्यान देते रहेंगे ना और आपकी स्ट्राइक रोटेट रहेंगी तो वहां पे आपका विकेट गिरने का मार्जिन कम हो जाएगा। और गाइज जैसे ही गंदी बॉल आएगा, क्योंकि जैसे ही आप स्ट्राइक रोटेट करेंगे तो वहां पे ऑब्वियस सी बात है कि वहां पे जो दिमाग चलाना पड़ेगा वो बॉलर को दिमाग चलाना पड़ेगा, क्योंकि वो जल्दी से जल्दी आपको आउट करना चाहता है। तो उस चक्कर में वो क्या चीज़ करेगा कि आपको गंदा बॉल भी देगा और उस गंदी बॉल को आपको क्या करना है कि गाइज वो मौका आपको नहीं छोड़ना है। तो गाइज इसी चीज़ों को लेके आपको करना क्या चीज़ है कि आपको आगे बढ़ाना है। जैसे जैसे गेम आगे जाएगा तो आपको करना क्या चीज़ है गाइज कि आपको एक बॉलर सेलेक्ट करना है, क्योंकि गाइज पांचों बॉलर, अगर पांच बॉलर, छह बॉलर या सात बॉलर कोई भी टीम यूज़ कर रही है, मैक्सिमम पांच ही बॉलर यूज़ किए जाते हैं, लेकिन अगर कोई छठा सातवां भी यूज़ कर रही है तो आपको जितने भी बॉलर्स यूज़ कर रहे हैं उन बॉलर्स में से एक बॉलर को सेलेक्ट करना है कि जिसको आप ज़्यादा हावी हो सकते हैं। क्योंकि गाइस होगा क्या कि आप उस पर ज़्यादा तेज़ी से रन बटोर सकते हैं, तो जो बॉलर अच्छा बॉल कर रहा होगा आप उसका ओवर का कोटा वहाँ से पूरा क्लोज कर सकते हैं कि मीन्स वो रन कवर कर सकते हो, जिससे कि क्या चीज़ होगा कि गाइज आपका रन रेट भी मेंटेन रहेगा, रिक्वायर्ड रन रेट भी मेंटेन रहेगा और आपकी टीम जीत की तरफ चलती रहेगी। सेम चीज़ अगर आप पहले बैटिंग कर रहे हैं, ये तो मैंने बात की है कि जब आप चेज कर रहे हैं, सेम चीज़ अगर आप पहले बैटिंग कर रहे हैं और आपके विकेट जल्दी गिर जाते हैं तो सेम चीज़ वहाँ पर भी आपको फॉलो करनी है। और गाइज करना क्या चीज़ है कि अगर आप पैंतीस ओवर का मैच खेल रहे हैं, तीस ओवर का मैच खेल रहे हैं, तो लास्ट के पांच ओवर आपको हटा देने हैं अपनी स्टार्टिंग के कैलकुलेशन में। आपको क्या करना है कि मैं मात्र अगर सपोज पैंतीस ओवर का मैच खेल रहा हूं तो आपको यही सोचना है कि मैं केवल तीस ओवर का मैच खेल रहा हूं, इससे ऊपर का नहीं है। तो उससे गाइज होगा क्या कि आपको छोटे-छोटे उसमें फिर छोटे-छोटे टारगेट सेट करने हैं कि सपोज आपने सोचा कि मैं पैंतीस ओवर में चालीस रन, चार सौ रन बनाऊंगा या दो सौ रन बनाऊंगा या ढाई सौ रन बनाऊंगा, तो आपको करना क्या है कि शुरू के बीस ओवर जो हैं आपको एक टारगेट लेके चलना है कि मेरे को शुरू के बीस ओवर में सिर्फ इतना रन देखना है, उसमें थोड़ा सा इफ एंड बट्स हो सकते हैं। फिर अगले पांच ओवर का टारगेट सेट करिए, अगले पांच ओवर को ला, गाइज लास्ट में जब आप बचे रहेंगे ना, इनिंग बिल्टअप हो जाएगी, तो आपका जो स्कोर है वो बहुत ऊपर हो जाएगा। तो गाइज ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो चीज़ मैं अपनाता हूँ और सेम चीज़ मैं अपने बच्चों को भी बताता हूँ और ये चीज़ मैंने आपसे भी शेयर किया। तो राज ये वीडियो आपके लिए था, अगर राज वीडियो पसंद आई हो और अगर आपने मेरी वीडियो ज़रूर देखी हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और गाइज सेम तरीके से अगर राज, जैसे राज ने मुझसे पूछा, अगर आपकी भी कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और आपका भाई सेम नाम से इंस्टाग्राम पे भी है, तो वहाँ पे भी आपको सपोर्ट चाहिए। Thank you friends.